Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे cirrhosis of liver. Cirrhosis of liver क्या होती है? एक क्रोनिक प्रोग्रेसिव लीवर डिजीज़ होती है जो धीरे धीरे क्या होती है, प्रोग्रेस होती रहती है। जब नॉर्मल जो फ्लो होता है ब्लड का, बाइल का या जो हिपैटिक मेटाबोलाइट्स होते हैं वो अल्टर हो जाते हैं। अब वो अल्टर कैसे होंगे? या तो वहाँ पे कोई भी फाइब्रोसिस हुआ है या फिर चेंजेस हुए हैं हमारे हिपैटोसाइट्स में, उनकी वजह से। जो बाइल डक्टल्स होती हैं उनमें कोई प्रॉब्लम है उसकी वजह से, वस्कुलर चैनल्स में कोई प्रॉब्लम है या फिर जो रेटिकुलर सेल्स हैं उनमें कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो हमारा नॉर्मल फ्लो होता है ब्लड का, बाइल का और हिपैटिक मेटाबोलाइट्स का, वो क्या हो जाता है, अल्टर हो जाता है, जिसकी वजह से हमें सिरोसिस ऑफ लीवर देखने को मिलता है। उसके बाद हम बात करते हैं इसकी Classification की। तो सबसे पहली Classification होती है इसकी लेनेक सिरोसिस। इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा मैसिव लॉस होता है जो लीवर सेल्स होते हैं उनके, और उसमें क्या होता है, जो उनके पैटर्न्स होते हैं ना, जो रीजनरेटिंग सेल्स हैं वो, वो बिल्कुल इरेगुलर होते हैं। यानी कि जो लीवर के ओल्ड सेल्स थे उनका क्या हो रहा है, मैसिव लॉस हो रहा है, और जो रीजनरेटिंग सेल्स हैं उनके पैटर्न्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा इरेगुलर हैं। उसके बाद सेकेंड आता है पोस्ट नेक्रोटिक सिरोसिस। इसमें क्या होता है, ये बहुत जो वेरियस टाइप्स ऑफ हेपेटाइटिस होते हैं उनकी वजह से ये हमें देखने को मिलता है। उसके बाद आता है बिलेरी बाई सिरोसिस। इसमें क्या होता है, जो बाइल फ्लो होता है हमारा डिक्रीज होता रहता है करंट, जो कंकरेंट सेल डैमेज हो रहा है हिपेटोसाइट्स का उसकी वजह से। Bile flow decrease with concurrent cell damage to hepatocytes. Bile flow भी डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, और जो सेल्स होते हैं हिपेटोसाइट्स उनका भी क्या हो रहा है, डैमेज यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद आता है कार्डियक सिरोसिस। कार्डियक सिरोसिस जो हमारा जो right side congestive heart failure होता है उसकी वजह से हमें कार्डियक सिरोसिस देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं इसके कोजेज़ की, या फिर हम कह सकते हैं एटियोलॉजी फैक्टर की, कि क्या-क्या वो कोजेज़ होते हैं जिनकी वजह से हमें सिरोसिस देखने को मिल सकता है। सबसे पहले होता है अल्कोहलिज्म, अगर कोई बहुत ज़्यादा अल्कोहल इंटेक करता है उसकी वजह से। उसके बाद मालन्यूट्रिशन अगर किसी को है तो मालन्यूट्रिशन की वजह से, बाइल स्टेसिस की वजह से, क्योंकि बाइल वहाँ पे क्या हो रहा है, स्टेसिस यानी कि वहीं पे रुका रह रहा है, बाइल वहाँ से फ्लो नहीं कर रहा। और सिरोसिस में क्या होता है, एबनॉर्मल या फिर क्या होता है, जो फ्लो जो है वो अल्टर हो रहा है, फ्लो अच्छे से नहीं हो रहा है, ठीक है। आर्टरियोवेंट्रिकुलर वेव डिजीज़ जो होती है इनकी वजह से हमें कार्डियक सिरोसिस देखने को जो है मिल सकता है। उसके बाद type B and type C hepatitis की वजह से, अभी हमने पीछे पढ़ा था कि जो पोस्ट नेक्रोटिक सिरोसिस होता है वो हमें टाइप बी और टाइप सी हेपेटाइटिस की वजह से देखने को, मतलब किसी भी हेपेटाइटिस की वजह से देखने को मिल सकता है। तो जैसे कि टाइप बी और टाइप सी हेपेटाइटिस क्या है, कोज है इस चीज़ का, ठीक है। उसके बाद क्रॉनिक बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन है, कोई इन्फ्लामेशन है या फिर प्रोलोंग पेरिकार्डाइटिस है, तो इनकी वजह से हमें क्या है, सिरोसिस जो है लीवर का वो देखने को मिल सकता है।
फिर हम बात करते हैं इनके रिस्क फैक्टर्स की। तो risk factor में जो अल्कोहल कंज्यूम करते हैं वो लोग, जो प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं लेते हैं, यानी कि माल न्यूट्रिशन जो है, किसी को वायरल हेपेटाइटिस है या कोई बहुत ज़्यादा ओबीज़ है, ओबेसिटी उसमें हमें देखने को मिल रही है, तो ये लोग क्या होते हैं, ज़्यादा प्रोन होते हैं लीवर सिरोसिस होने के। pathophysiology की हम बात करते हैं। pathophysiology क्या होता है कि कैसे वो प्रॉब्लम हो रही है, कैसे वो सारा जो डिजीज़ है वो कैसे अक्कर हो रही है हमारे। तो प्राइमरी इवेंट क्या होता है, इंजरी होती है हमारी हिपेटोसेलुलर एलिमेंट्स के, जो हमारे हिपेटोसेलुलर एलिमेंट्स होते हैं वहाँ पे जाके इंजरी होती है, जिसकी वजह से वहाँ पे इन्फ्लामेशन होती है। अब इन्फ्लामेशन क्यों हो रही है, क्योंकि जो साइटोकाइनिन है वो वहाँ पे रिलीज़ हो रहा है, उस चीज़ से फाइट करने के लिए, इंजरी से फाइट करने के लिए वहाँ पे क्या हो रहा है, साइटोकाइनिन रिलीज़ हो रहा है, जिसकी वजह से हमें इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स देखने को मिल रहे हैं। अब इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होंगे तो डिस्ट्रक्शन होएगा वहाँ पे हिपेटोसाइट्स का, ठीक है, बाइल डक्ट सेल्स का और वेस्कुलर एंडोथेलियल सेल्स का। और जो ये सेल्स का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, जो ये सेल्स जो है डैमेज हो रहे हैं या इनके सेल्स की यहाँ पे डेथ हो रही है, तो उसको कैसे रिपेयर किया जा रहा है सेलुलर रीजनरेशन से। जैसे सेल सेल्स जो है वो रीजनरेट होते जाएंगे, पुराने सेल्स जो है वो जहाँ से भी उनको डैमेज हुआ था वो क्या हो रहे हैं, रिपेयर होते जाएंगे। अब वो जैसे जैसे रिपेयर हो रहे हैं वहाँ पे क्या है, वो स्कार फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो ये क्या होता है, सिरोसिस ऑफ लीवर। शुरू से समझते हैं, एक इंजरी हुई है हेपेटोसेलुलर एलिमेंट्स में, जिसकी वजह से क्या है, साइटोकाइनिन रिलीज़ हो रहे हैं, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स वहाँ पे आ रहा है। इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स की वजह से जो है डिस्ट्रक्शन हो रही है हिपेटोसाइट साइट्स की, बाइल डक्ट सेल्स की और वेस्कुलर एंडोथेलियल सेल्स की। अब जो ये डिस्ट्रक्शन हो रही है ये रिपेयर हो रही है सेलुलर रीजनरेशन की हेल्प से, और जो रीजनरेशन हो रही है वो आगे जाके कोज कर रही है फाइब्रस स्कार, यानी कि वहाँ पे एक फाइबर फाइब्रोसिस हो रहा है, वहाँ पे स्कार की फॉर्मेशन जो है हो रही है। अब जो ये स्कार फॉर्मेशन हो गई है और जो ये पूरा प्रोसेस चल रहा है, इंजरी चल रही है, सिरोसिस हो रहा है लीवर का, तो इसमें हमें क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो नोजिया, वोमिटिंग हो सकता है, एनोरेक्सिया हो सकता है, ठीक है, एनीमिया देखने को मिल सकता है हमें, डायरिया हो जाएगा, इंडाइजेशन होएगा, ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। उसके बाद हिपैटिक इंसेफेलोपैथी हो सकती है, यानी कि जो लीवर डैमेज हुआ है उसकी वजह से हमें ब्रेन में इंसेफेलोपैथी भी देखने को मिल सकती है। उसके साथ साथ इम्पोटेंस और जो पेरिफेरल एडिमा है वो हमें इस केस में देखने को मिल सकता है। फिर हम बात करते हैं इसकी डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन की कि कैसे हम डायग्नोज करेंगे। तो हम जो है रेडियो आइसोटोप लीवर स्कैन करा सकते हैं, सीटी स्कैन करा सकते हैं, अल्ट्रासाउंड और इसोफेगो गैस्ट्रोडुओडेनोस्कोपी भी हम इस केस में करा सकते हैं। उसी के साथ साथ abdominal x-ray, MRI, liver biopsy और सीबीसी जो है हम करा सकते हैं लीवर सिरोसिस के केस में। फिर बारी आती है मैनेजमेंट की।
नॉन फार्माकोलॉजिकल में क्या कर सकते हैं हम, हाई कार्बोहाइड्रेट्स डाइट दे सकते हैं, एन ए डाइट जो है वो लो देंगे और लो फैट डाइट देंगे और इसके साथ साथ हम क्या देंगे, विटामिन सप्लीमेंट्स देंगे, क्योंकि पेशेंट क्या है, माल न्यूट्रिशन जो है वो उसमें हमें देखने को मिल रहा है, माल न्यूट्रिशन इसका एक कोज बन रहा है, तो उसको हम विटामिन सप्लीमेंट्स देंगे और हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट देंगे। फार्माकोलॉजिकल बात करें तो हम उसको डायूरेटिक्स देंगे, एंटीहिस्टामिन्स, के सप्लीमेंट्स यानी कि पोटेशियम सप्लीमेंट्स हम जो है उनको प्रोवाइड करेंगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स देंगे, एंटीबायोटिक्स देंगे और विटामिन और फैट सोल्यूबल जो विटामिन्स होते हैं वो जो है हम पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे हम सीधा भी कह सकते हैं कि विटामिन जो है सप्लीमेंट्स हम पेशेंट को देंगे। उसके बाद बारी आती है सर्जरी की। तो सर्जरी के केस में हम यहाँ पे लीवर ट्रांसप्लांट करा सकते हैं ताकि जो लीवर की फंक्शनिंग जो ख़राब हो गई है, जो सेल्स डैमेज हो गए हैं, अगर वो प्रॉपर रिकवर नहीं कर पा रहा है मेडिकेशंस की हेल्प से, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लीवर ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। फिर बारी आती है कॉम्प्लिकेशंस की। तो इसकी वजह से हमें पोर्टल हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है, हैमरेज, स्प्लेनोमेगैली और माल न्यूट्रिशन जो है एज अ कॉम्प्लिकेशन हमें देखने को मिल सकता है लीवर सिरोसिस की।